नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे आमी ब्रोकर सॉफ्टर में बैक्फिल्ड डाटा के बारे में बैक्फिल्ड डाटा हम करने वाले हैं शेयर खान सॉफ्टर से एक जो शेयर खान सॉफ्टर एक बहुत सारी लोग यूज करते हैं और उसमें चाट का चार्ट के टूल्स में आप देख सकते हैं उसमें की बहुत सारा उप्षण है और उसमें मैक्सिमम आप देख सकते के 29 डिस्क का इंटरी डाटा हमें मिलता है तो हमें ये इंटरी डाटा शेर खान में किस तरह हम इंपॉर्ट करेंगे तो ये मैं आप एक सिधा सा तरीका में आपको बताने वाला वाज ये मुझे मालूम है कि बहुत सारे लोग अमिवर को सॉप्स्टर यूज़ करते हैं और मार्केट में बहुत सारे सर्विस प्रवैडर अवेलबली भी है तो ये क्यों कर सकते हैं तो हमें ये पर्टिकुलर स्क्रिप्ट के बारे में अपडेशिन करना है यसे लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ पेज उपन हो जाता है चार्टिंग की विंड़ो ओपन हो जाती है वह सब्सक्राइब फाइव मिनिट्स का थ्री मिनिट्स का तो मैं यहाँ पर वन मिनिट्स सेलेक्ट करता हूं और मैक्जिमम डाटा में कि किस्टम डेपलोट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर 29 Thرتओ का इटिमेंटिकली आ जाता है जो भी मैक्जिमम होता है वह इैटिमेंटिकली वह सफ्टर ले लेता है और हमें क्या करना है कि वह डाटा हम अमीर्ण करने वाले हैं अमीर्ण करने वाले हैं तो इसका बहुत सारा आ essaन तरिका है सबसे पहले आपको बताऊंगा कि हम एक पर्टिक्ल स्क्रिप में SBN का डाटा लेता हूंगा अभी कि सबसे पहले आपको चार्ट पर राइट क्लिक करके शो में जाके डाटा लिस्टिंग में जाना है फिर क्या होगा कि एक छोटी विंडो ओपन हो जाएगे जो डाटा लिस्टिंग की विंडो है यहां पर आप देख सकते हैं एक मिनिट के अंतराल में ओपन हाइलों क्लोज सभी रोज आवलेबल हो जाएंगे मतलब अपना यह टेबल हमें इंपोर्ट करना है तो काफी आशान तरीकाय में एक्सपोर्ट डाटा क्लिक करूंगा तो जो भी आप पात देंगे वहाँ पर वो सेव हो जाएगी तो मैं माय डॉकुमेंट्स में सेव करूंगा पर्टिकुलरली और डाटा यह सेव करता हूं फिर अगर हो सॉफ्टर ओपन करूंगा एक सेल शीट ओपन करूं प्रश्पोर्ट किया हुआ शीट में आप सिम्बॉल का जो ऑप्षन है वो दिखाई नहीं देता मतलब वह एवलेबल नहीं है तो हमें सिर्फ वह मैनुएली इंसर्ट करना होगा तो मैं क्या करूंगा कि कॉलम एक के क्लिक करने के बाद इंसर्ट न्यू कॉलम करूंगा औ वहावर में सिम्बॉल लिख दूंगा और जो स्क्रिप्ट का नाम है वह में डाल दूंगा इस भी आएं डॉट एक्यू आप जो चाहिए वह रख सकते हैं पिर हमें जब तक कि यह जितने रोज पर डाटा आ गया है वहाद तक हम सिलेक करेंगे फिर पर पेस्ट करेंगे तो इस तरह से हमें सबसे पहला कॉलम चाहिए तरह का कॉलम देजरा हम अभी रोकर में सौफटर में अपडेट करेंगे तो आपको आगे दिखाई देगा कि बैक्फिल करते समय डाटा इंपूर्ट करते समय वह टिकर सब्सक्राइब में उसको सेखेंगे तो सबसे पहले मैं इसको सेव करूँगा सेव जाने के बाद में उसको यह फाइल एटमेटिकली इस ओवर्राइट से हो जाएगी फिर मैं अभी फाइल क्लोज करता हूँ अभी हम अमीब्रोकर में जाएंगे अमीब्रोकर सॉप्टर उपन करने के बाद फाइल में जाएंगे हम। फाइल में जो इंपोर्ट विजार है तो यहाँ पर क्लिक करना है फिर यह विंड arrays ओपन हो जाएगी सिलेक्ट फाइल इंपॉर्ट पिक फाइल करेंगे जो हमने जहाँ पर हमारी फाइल से हो है यह तो आहां पर आपको पात देना है ये शीट ओपन करोंगा ओपन करने के बाद नेक्स्ट फिर आप यहां पर देख सकते कि यह बहुत इंपोर्टन से यह जगह पर आप ध्यान रखिए जैसा टिकर है मतलब सिम्बॉल तो यहां पर हमने अपडेट किया था तो पहले यह ऑप्शन नहीं था इसी के करण में ने यह एज़एं का कॉलम में एड किया हुआ है और सिम्ब यहां पर जो option है दुसरा वह y-md मतलब year month date तो हमें dmy सिलेक करना हो गाए यहां पर यह दिखिए dmy मैंने इसने किया फिर बाद में यह जो कॉलम बाद में जो टैम का option है तो हम यह open तारीक के बाद में हम time का option सिलेक करेंगे time फिर open high low close volume फिर हम select करेंगे open प्रवान हाई लो ग्लोज और हम कॉलम एड़ करेंगे फिर बाद में वाल्यूम और जो यह आवरेज ने के यह आप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स पर क्लिक करना है फिर फिनिश दबाना है यह यह वन एक्व दूरिंग इंपोर्सेश दूए वान टो सी देड़ लोग आपके बाद में अभी करता हूं चलिए देखते हैं कि हमारा डाटा इंपोर्ट हो गया कि नहीं इस बीए इन का कॉलम में के इस बीए इन का इस बीए इन का सिंबॉल सच्छेश देखेंगे कि यह दीखिए इन का अपना स्कृफ्ट अपडेट हो गया है कि काफी आशान तरिका है आप देख सकते हैं यहां पर चेहां का स्कृफ्ट अपडेट हो गयी है तो आप दोस्तों जैसे मैंने इंट्राडै बैक्विल की वा है इसी तरह हम जो शेयर में यूडी का भी option है तो वो भी आप update कर सकते हैं जैसा अगर यह software में अगर में विंडो पे क्लिक कुरूंगा और यहां पर जो daily option है तो यह चार्ट यूडी में convert हो जाएगा आप देश सेथे कि पूरा का पूरा यह करीबन कि 2000 अब जितना भी डाटा एवेलेबल है ना शेयर खान के पास वह आप अभी ब्रोकर में इंपोर्ट कर सकते हैं अपनी खुद के अनेलिस के लिए तो यह भी मैं आपको दिखाता हूं वही सेम तरीका है जिसी तरह हमने पहले इंट्राडे के लिए ता डाटा लिस्टिंग में जाएंगे यह आप देख सकते कि यहां पर यह डाटा आ गया है फिर मैं इसको एक्सपर्ट करूंगा फिर यहां पर मैं अभी नाम थोड़ा च अब यह पिछली फाइल की तरह हमें उसको भी सिंबॉल का कॉलम हमें एड करना होगा अभी आप देख सकती कि यहां पर जो टाइम का ऑप्शन है वो हैड हो गया है तो हमें क्या करना है अगर यह ऑप्शन आपको यह कॉलम सिलिक करने के बाद आपको डिलेट करना होगा और फिर बाद में एक नया कॉलम इंसेट करना होगा सबसे पहला और वही पर हम पिछली तरह सिंबॉल एड़ करेंगे और sbin.eod लिखेंगे यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया है आप चाहें तो यह आवरेस का कॉलम यहीं से भी डिलेट कर सकते हैं ताकि आपको वहाँ पर जो लोग नहीं जानते कि यह क्या करना है तो आप यहां से भी डिलेट कर सकते हैं अभी हम यह इस फाइल को सेव करेंगे आप मैंने इस फाइल को सेव कर लिया है अभी हम फिर फिर से वह ब्रोकर में जाएंगे और यह फाइल मैं क्लोज करता हूं और फिर फाइल में जाके इंपॉर्ट विजर्ड में जाएंगे फिर फाइल पाथ सेलेक करेंगे फिर एज बिए योडी नेक्स्ट करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि सिंबॉल आ गया और जो टाइम का ऑप्षिन था वो चला गया है डेट हमें 9 डिस् मान्त यहरें और फिर बात में ओपन हाइलो ख्लोज को गोंक्वाण साफ तो ओपन हाइलो उल्ट जो सभी कि सभी उसी तरह है जिस तरह यह डाट अवले बले तो मैं नेक्स्ट करूंगा फिर फिनिश ज़ी देखते हैं भी इस बेरका आप देख सकते कि पुरा यहां पर अ कि काफी आसान तरीका है अगर कुछ आप पर्टिकलर स्क्रिप को एंलाइस करना चाहते हैं या एक अपने स्टरजी बनाई है कि उसी पर्टिकलर स्क्रिप में कि आप यूज करना चाहते हैं जैसा कोई निफ्टी बैंक निफ्टी एक्रोडायल में पर्टिकुलरी में भी करता हूं अगर किसी को पर्टिकुलरी स्क्रिप अपडेट करनी है उसको वाच करना है और जिनके पास और लेड़ी शेयर खान है तो वह काफी इस तरह यूज कर स अगरे वह भी मैंने आपको बताया था साइट पर जैसे करीबन एक देर साल पहले मैंने आपको बताया था मैंने 99.6 इंट पर आपको दीख जाएगा वहाँ पर मैंने इसी के द्वारा एक निफ्टी-50 की ऑनलाइन एक्सली किस तरह बना सकते वह भी दिखाया था और बाग कि आपको बताना चाहिए तो मैं यह आप इसलिए मैंने एक वीडियो बनाया पर्टिकुलरली तो आप इंट्रडे और योडिक डाटा जो भी डाटा रहता है आप ले सकते हैं और मार्केट जो अल्यड़ी याहू फाइनांस गूगल फाइनांस जो डाटा प्रोवाइडर ह जिनको तो वहां से भी आप एक्सेल चीट बहुत सारे ओपन स्वरस में एवलेबल है एक्सेल चीट कि आप वहां से भी वैक फिल कर सकते हैं लेकिन इसमें शेयर खान में कि आपके पास जो फ्यूचर डाटा या ऑप्शन का डाटा है जो भी है तो वह आप अपडेट कर सक तो दोस्तों यह वीडियो में यही पर समाप्त करता हूं आप अपने कॉमेंट्स दीजिए अगर कोई आपका बैक फिल करने में थोड़ी प्रॉब्लेम आ रही है या कोई समझ में आपको दिख्कदार ही है तो मैं ज़रूर आपके कॉमेंट्स को रिप्लाइद देने के को सब्सक्राइब करेंगा तो मिलते हैं नेक्स वेडियो में एक नए इंफर्मेशन के साथ झाल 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 झाल